वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल मैथ्स न और इजी में आज के वीडियो में हम बात करेंगे वृत्य संबंदी कुछ हिचनों के बारे में चलिए वीडियो के शुरूत करते हैं सबसे पहले हम लोग बनाएंगी एक वृत्य के अंतरगत एक सम पंच भूज की रचनों किसे के तरजया के आपने व्रेत्र ले लेते हैं जो आपके प्राश्म दिया आप उसे साथ लेंगे हम यहां के तरजया के व्रेत्र खीच लेते हैं तो इसका हमने एक व्रेत्र घेच ले जिसका यह केंद्र को है तथा व्रेत्र के केंद्र को से व्रेत्र की परेदी को मिला देते हैं माना कि यह बिंदु ए है अब बिंदु ओ को केंद्र मानकर एक 220 डिग्री के हम लोग एक एंगल बना लेतें। इस परकाश हमने हमने 23डी के ये एक एंगल बना लिया। इसलिए हमने बनाए क्योंकि 3060 डिग्री में पांच पुझ है तो पांच से दी भार दितें है तो 22 डिग्री आता है। इस बिंदू को हम B माल लेते हैं और A और B को मिला देते हैं अब आप ऐसा कर सकते हैं कि यहां भी बहतर दीर बना दें फिर बहतर दीर बना दें फिर बहतर दीर बना दें दूसरा तरीका यह हो सकता है कि आप यह चाप ले ले एक, दो, जी हो गया, तीन, तो यह आटोमेटिक लिए उतने ही हो, चाहिए, तो इस प्रकार से आप इसको C माल ले, यह D हो गया, यह आपका E हो गया, B, C, D, E, A को मिला देते हैं, इस प्रकार से हमारा यह पंच भोज, वृत के अंत्रगज, बन जाता है, अब हम वृत के परिगत, पंच भोज की बात करेंगे, वृत के परिगत, पंच भोज की रचना करना, तो माल ले, यह हमना फिर को एक वृत ले लिया, इस वृत का यह केमर O है, और से इसकी परिगों सीधे मिला देते हैं, इस परिगत, तदा इस पर बाताड़ी का एक एंगल होना लेते हैं, इस परिगत, इसको कोई नाम दे देते हैं, K, B, A, O, B, यह आपका बाताड़ी एक एंगल हो जाता है, आप A, B दूरी ले करके, इस वेत को बराबर चाप लगा देते हैं, और इन बिंदों को मान लेते हैं, C, D, E, C, D, E को, को से मिला देते हैं, तो यह सारे कोन आपके बाताबातर के बन जाएंगे, यह भी 72 डिग्री का होगा, यह भी उतना ही होगा, और यह भी आपका बातर ही होगा, ठीक है, अब करना क्या है, कि यह जो बिंदों A, B, C, D, E है, इस पर हमको लम खीचना है, इस प्रकार से लम खीचते हैं हमने रेखा को आगे पिछे बन और बढ़ा लिया है, इस प्रकार से हम बिंदों B, C, D, E से भी लम खीचते हैं, तो इस प्रकार से आप देख रहा हैं कि जो हमने यह B, C, D, E बिंदों लिया था वह पर लेदी हम लम खीचते हैं, तो आटोमेटिकली आपका एक पंचबुत पेयर हो जाता है, इसका नाव आपको भी रख सकते हैं, P, Q, R, S, T, अगली रचना है, वृत के अंतरगत सम शट भुज़गी रचना करना, तो एक को ब्रत ले ले लेते हैं, पहले कितारा, यह आपका ona केंद्र हो गया, इस केंद्र को ब्रत की परिज़े से मिला देते हैं, aheadомина ke lealti e a, we को मान साइण दीजरे का अंगल जम दे इंगले, to seat aaati degree जम ने वह फाया ने, इसलिए बनाया क्योंकि हमको शट भुज बनाना है और शट भुज यानि 6 भुजाएं तो 360 को AB 6 से भाग देते हैं तो 60 डिग्री आता है अब AB को मिला देते हैं तदा AB लंबाई का हम चाप ले लेते हैं और उतने ही चाप हमें इस वृत पर लगा देते हैं इसके थार से इसको हम C, D, E, F मौन देते हैं अब इसे C को फिर C से D को D को से E को E को F से और F को A से मिला देते हैं इस प्रकार हमारा वृत के अंदर का समशट भूज की रचना हो जाती है अब वृत के परीगत समशट भूज की रचना करना हो अब यह हमने वृत के अंदर बनाया था अब वृत के बाहर बनाता है उसके लिए फिर हम को एक वृत के ले लेते हैं हम इस प्रकार हमने एक बुरइत लिए लिया एक एमान लेते हैं और ओ को हैltr पर इदी से मिला देते हैं कहीं कर, तो यह हमने मिला दिया, इस बिंदू को A मान लेते हैं, और वह पर हम साथ डिगरी का एंगल बना लेते हैं, अब परकार से भी बना सकते हैं, और चांदे की मदद से भी बना सकते हैं, उस परकार से हमने साथ डिगरी का एक एंगल बना लि इसको हम कुछ नाम दे रहते हैं C, D, E, F अब बिंदू O से हम C, D, E, F को मिला देते हैं इस प्रकार से अब बिंदू A, B, C, D, E, F पर बारी-बारी से हम 90D का एंगल बनाते हैं अगल बनाते हुए अगल बनाते हुए रेका कुम आगे पिछे दूनों दिशाओं में बढ़ा लेते हैं तो इस प्रकार सभी बिंदू से हमने क्या किया है लम खीच दिया है चित थोड़ा बर्दा लग रहा है तो इसको हम थोड़ा साफ तर देते हैं ताकि आपको दिखने में इस पास्ट दिखाए खड़े आज की वीडियो में इतना ही मिलता है अगली वीडियो में कुछ नई रचना हो साथ कमेंट करके बताएए कि आपको वीडियो के साल अगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद